वहां पर चाइना में लग गई आग।
पीएम मोदी ने एक तरह से चीन पर इस चुनाव जीतने के बाद सबसे बड़ा दांव खेल दिया।
चीन को पसंद नहीं आया और चाइना के स्पोक्स पर्सन ने फट से बोल दिया कि ये गलत है, हम प्रोटेस्ट करते हैं।
और ये चीज मैं आपको बोलूं, चाइना के अंदर भी इवन विद द सिटीजन्स बड़ी जोर से आग लगी है, क्योंकि ये लोग घबरा गए हैं, बहुत गुस्से में हैं, बहुत ज्यादा। ओहो।
चाइनीज बावले हो जाते हैं, बाल बाल नोचना शुरू कर देंगे अगर आपने वन चाइना प्लान के खिलाफ बोला। वन चाइना के यानी कि चाइना एक देश है।
पीएम मोदी ने ताइवान के राष्ट्रपति से मिले बधाई संदेश का जवाब दिया। मोदी बोले, भारत ताइवान के साथ घनिष्ठ संबंध के लिए तैयार है। चीन के विदेश मंत्रालय ने आज ताइवान को दिए इस जवाब पर आपत्ति जताई है।
ताइवानीज प्रेसिडेंट जो नए इनकमिंग प्रेसिडेंट है, उन्होंने मोदी जी को विश करा कि भाई congratulations and we look forward for better relations with Bharat. Modi ji ने बोला हाँ जी sir, we also look forward for better relations with Bharat, हमारा काम इतना चल रहा है, हम उसको आगे लेके जाएंगे, very good, done done done.
Taiwan बहुत बिल्कुल छोटा सा एक, एक ऐसा सा ना के बराबर छोटी सी चीज है, लेकिन ताइवान ऐसा है कि चाइना को आंखें दिखा रहा है क्योंकि वर्ल्ड लीडर है सेमीकंडक्टर्स में ताइवान। चंगते है प्रेसिडेंट ऑफ ताइवान, और प्रेसिडेंट ऑफ ताइवान ने Narendra Modi ji को चुनाव जीतने और प्रधानमंत्री के लिए वो चुने गए हैं दोबारा और फिर प्रधानमंत्री तीसरी बार बनने वाले हैं, उसका मुबारकबाद ट्विटर पे यानी कि एक्स पे दे दिया। माननीय प्रधानमंत्री जी ने भी उनको धन्यवाद बोल दिया और बोला कि आपके साथ और आगे काम करेंगे और बहुत बहुत धन्यवाद आपकी गुड विशेस का। ये ये नॉर्मल हेड्स ऑफ स्टेट के बीच में है कि कोई किसी का भी चुनाव होता है तो ये उनको मुबारकबाद देते हैं, उनको मुबारकबाद देते हैं, ये नॉर्मल प्रोटोकॉल है। चीन को पसंद नहीं आया और चाइना के स्पोक्स पर्सन ने फट से बोल दिया कि ये गलत है, हम प्रोटेस्ट करते हैं। चाइना का यह कहना है कि कोई भी हेड ऑफ स्टेट ताइवान से बात करे हमें पसंद नहीं है। और भारत ने तो पिछले कुछ महीने में दो बार बात कर ली। जब प्राकृतिक आपदा हुई थी ताइवान में तब भारत ने संवेदनाएं प्रकट करी थी, कंडोलेंसेस भेजे थे, उसका भी थैंक यू आया था। अब उन्होंने प्रधानमंत्री मोदी को मुबारकबाद दी तो इन्होंने थैंक यू बोला। अच्छा, ये सब चीजें आम लोग जब करते हैं दोस्तों, आप और मैं करेंगे तो इसकी ठीक है, वो पोलाइटनेस हो गई कि मेजर साहब बहुत बढ़िया करा, मैं थैंक यू ब्रदर, और या मैंने आपको बोला कि सर आपने बहुत बढ़िया करा, आपने बोला थैंक यू मेजर साहब बहुत, तो एक ही हो गया। जब दोनों देश करते हैं ना आपस में, दुनिया देखती है कि कौन किससे बात कर रहा है, क्योंकि प्रधानमंत्री का किसी को मैसेज भेजना या किसी और देश के राष्ट्रपति का हमारे प्रधानमंत्री को मैसेज भेजना, ये सिर्फ नॉर्मल ग्रीटिंग नहीं है, ये नॉर्मल दुआ सलाम राम राम नहीं है, ये मैटर कहीं और जा रहा है। और चाइना हर समय सकपकाता है। चाइना बड़ा टची है यार इन मामलों में। अगर कोई अरुणाचल प्रदेश चला जाए चाइना को मौत आ जाती है, अगर कोई लद्दाख के थोड़ा आगे चला जाए चाइना को मौत आ जाती है। चाइना को कई कारणों से मौत आती है, उनमें से एक ताइवान है। इनफैक्ट चाइना को सबसे बड़ी मौत ताइवान को लेकर आती है, सबसे बड़ी मौत। चाइना कहता है हमें बिल्कुल पसंद नहीं है आपस में ये लोग बात कर रहे हैं।
यहां पे नब्बे इक्यानबे हजार करोड़ का टाटा ने ताइवानीज कंपनी के साथ मिलके एक सेमीकंडक्टर का प्लांट लगा दिया। चाइना को बिल्कुल पसंद नहीं है। अब चाइना को क्यों पसंद नहीं है दोस्तों, आज इसके ऊपर डिस्कस करते हैं। वन चाइना पॉलिसी जो है ना चाइना की, चाइना एक्चुअली शुरू में था कुछ नहीं, ऐसा मंगोलिया वंगोलिया शिंजियांग ये जितने भी हैं ना, ये अलग अलग जगह थे। शिंजियांग एक्चुअली is east Turkmenistan, कुछ मंगोलिया का हिस्सा ले लिया, कुछ इसका हिस्सा ले लिया, कुछ उसका हिस्सा ले लिया, सबका हिस्सा ले लेके आज जो चाइना का नक्शा आपको दिख रहा है ये सब लूट खसोट छीना झपटी का मामला है ये पूरा। और चाइना इस चीज से बड़ा डरता है। वन चाइना के खिलाफ वर्जी, वन चाइना प्लान जो है, राइट, वो एक रेड लाइन है। मतलब चाइनीज बावले हो जाते हैं, बाल बाल नोचना शुरू कर देंगे अगर आपने वन चाइना प्लान के खिलाफ बोला। वन चाइना के यानी कि चाइना एक देश है, ये जो बाकी जगह हैं ताइवान जो अपने आप को इंडिपेंडेंट कंट्री बताते हैं, ये कोई स्वतंत्र देश नहीं है, ये चाइना का ही हिस्सा है। ये भूले भटके बच्चे हैं जो अपनी मां से दूर हो गए। दो लोग थे दोस्तों, एक माओ त्से तुंग और एक चांग काई शेक। वो लड़ाई शड़ाई हुई, चांग काई शेक भाग कर आ गया, ताइवान बसा, और ये सब पुरानी कहानियां हैं, किसी और दिन मैं आपको कहानियां सुनाऊंगा। माओ त्से तुंग के अंदर पीपल्स रिपब्लिक ऑफ चाइना जो पीआरसी है वो एक अलग रास्ता इख्तियार कर देती है, वो बन जाती है ऑटोक्रेसी। और ताइवान है जो अपने आप को रियल चाइना कहता है, वो बन जाती है एक डेमोक्रेसी। चाइना जाहिर सी बात है बहुत लंबा चौड़ा बड़ा चाइना का साइज है, चाइना की पॉपुलेशन बहुत जबरदस्त है। कुछ साल पहले तो, एक साल पहले China was the most populous country on earth, दुनिया की सेकंड लार्जेस्ट इकोनॉमी है। तो चाइना का वजन बहुत ज़्यादा है। अगर आप चाइना का नक्शा देखेंगे और फिर ताइवान देखेंगे तो आपको लगेगा ताइवान बहुत बिल्कुल छोटा सा एक, एक ऐसा सा ना के बराबर छोटी सी चीज़ है। लेकिन ताइवान ऐसा है कि चाइना को आंखें दिखा रहा है क्योंकि वर्ल्ड लीडर है सेमीकंडक्टर्स में ताइवान। अच्छा, दोनों के बिजनेस भी बहुत हैं, अरबों डॉलर के बिजनेसेस हैं आपस में, लेकिन इनकी लड़ाई भी है। चाइना ने यह बोला है कि अपने 100 साल खत्म होने से पहले, यानी कि 100 साल इंडिपेंडेंस के, चाइना आजाद हो गया, उसके 100 साल के अंदर अंदर ताइवान को अपने अंदर वो ले लेगा, हजम कर लेगा ताइवान को। और ताइवान को सपोर्ट कर रहा है पूरा वेस्टर्न वर्ल्ड, पूरा वेस्टर्न वर्ल्ड ताइवान के पीछे खड़ा है। कौन सा हथियार चाहिए बताओ, कौन सा असला चाहिए बताओ। लेकिन बात यह है कि अगर चीन आता है, जैसे चीन को गुस्सा आया ना, मोदी जी ने उनको बोला, उन्होंने मोदी जी को ये सब, तो अगर चाइना आता है तो कितने लोग हैं जो खड़े होके एक्चुअली ताइवान के साथ लड़ेंगे, कंधे से कंधा मिला के कि यार चिंता मत करो, हम तुम्हारे साथ खड़े हैं। मुझे ऐसा लगता है कि बहुत ही कोई मतलब रेयर कोई होगा, अगर यूएस आ गया I will be very surprised. अच्छा, coming back to the point, Bharat की इसमें क्या पॉलिसी होनी चाहिए? अब देखिए, वो अपनी, मैं आपको पढ़ के बताता हूं कुछ चीजें और फिर मैं एनालाइज करूंगा, बड़ी इंटरेस्टिंग चीज है, वीडियो आप एंड तक देखिएगा। ये माओनिंग, माओनिंग ये है चाइनीज फॉरेन मिनिस्ट्री स्पोक्सपर्सन, वो कहता है कि there is nothing called president of the Taiwan region.
वो कहते हैं कि जो प्रेसिडेंट अपने आप को राष्ट्रपति ताइवान का कहता है, ऐसी कुछ चीज नहीं है, ये अलिफ लैला की कहानियां हैं या परियों की कहानियां हैं, ये झूठी झूठ है। चाइना कहता है कि कोई ताइवान है ही नहीं, ताइवान को मानता ही नहीं वो अलग, वो कहता है हमारा हिस्सा है। आप समझ रहे हैं, वो ताइवान को अपना हिस्सा मानता है। और वहां पे लाई चिंग ते, लाई चिंग ते लगातार दर लगातार जो ताइवान के प्रेसिडेंट है वो इसको, इसको, इसको होस्ट करो, इसको बुलाओ, यहां जाओ, वहां जाओ, वो वैसे ही बिहेव करते हैं जैसे कि इंडिपेंडेंट कंट्री का कोई हेड ऑफ स्टेट है, और इंडिपेंडेंट कंट्री है भी ताइवान। अब ड्यूरिंग 2023 मैं पढ़ के बता रहा हूं आपको, two way trade between India and Taiwan was worth 8.2 billion, 8.2 अरब डॉलर की 2023 में दोनों देशों भारत और ताइवान के बीच में ट्रेड थी। Sixteenth largest trading partner of Taiwan बन गया Bharat. Taiwan export to India touched 6 billion, और ताइवान ने जो एक्सपोर्ट करा भारत को, अ, 6 अरब डॉलर का एक्सपोर्ट करा है, marking 13% growth and positioning India as 12th largest export market. यानी कि धीरे धीरे हर साल दर हर साल भारत और ताइवान के बीच में दोस्तों जो, अ, इनकी ट्रेडिंग है, जो इकोनॉमी, अ, आपस में जुड़त है इसकी, ये धीरे धीरे बढ़ती चली जा रही है। धीरे धीरे it's, it's rising slowly and slowly. हर साल आप देख रहे हैं कहीं 14 थी तो अब 13 हो गई, 13 थी तो 12 हो गई, 12 तो 11। इस तरीके से भारत का ये एम है कि कम से कम टॉप 10 में ये ब्रेक करे, top 10, uh, trading partners of Taiwan. और ताइवान के पास बहुत कुछ है, ताइवान के पास दोस्तों शेयर करने के लिए बहुत कुछ है, खजाना है ताइवान के पास।